महान शत्वपती शिवाजी की यह धर्ती शत्वपती संभाजी नगर में आज आप से मिलकर बहुत पुसंता हुई शत्वपती संभाजी की धर्ती एत्यासिक है सांसकतिक आध्यात्मिक रूप से सम्रध है और विश्य के प्रयटन इस्तल के रूप में भी इसकी अपनी पैचान है कि उद्ध्योग जगत में हो कि प्रयटन के अंदर हो कि शिक्षा नगरी के रूप में हो कि हैल्ज सेक्टर के अंदर हो कि लगातार यह च्छत्पती संभाजी नगर अपनी प्रगति की और आगे बढ़ रहा है और जिस तरीके की अपेक्षाएं आकानशाएं यहां के लोगों की है मुझे आशा है जब किसी शेहर की जनता की आकानशाएं होती है अपेक्षाएं होती है तो उनको पूरा करने के लिए भी जन्पतिती व्यापक प्रयास करते हैं हमारे बीच में यहां पर विराजे रेल राजमंत्री महराष्ट के वरिष्ट नेता स्री राओ साफ दानवे जी जो इस शित्र के विकास के लिए निरंतर प्रयास करते रहते हैं देश के वितर राजमंत्री आदनी डाक्टर भगवत किरार जी महराष्ट सरकार के मंत्री स्री अतुल सावे जी लोकसवा में हमारे साती सांसत इम्तियाद जली जी हरिभाव बांगड़ी जी परशाद बंब जी संजे केंकर जी और जहां पर आए शेहर के सभी सब्रांत नागरिकों माता बहिनों आप सबका मैं अभिवादन करता हूं शागत करता हूं कि बहुत लंबे समेसे मेरा इस्षित्र के अंदर आने का कारेकम बन रहा था लोकसवा में हमारे सांसद सुजावी के पाटिल लूनी के मेडिकल कोलेज के लिए लगातार मुझसे एक साल से प्रयास कर रहे थे मुझे स्रीडी बाबा की भी दर्शन करने थे और विशेष रूफ से जब मैं यह आ रहा था तो मैंने भगवत किरार जी से कहा कि मैं इस शित्र की उन सब्रांत विक्तियों से से मिलना चाहता हूं जो शेट्र के विकास के लिए लगातार प्रयास्वत हैं कि तस हो भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोक्तंत है कि कर रहा हमारा लोक्तंत प्राचितम लोगतंत है और इसलिए हमारे जीवन की कारेप्रणाली में, हमारे विहार में, हमारे आच्रन में हमेशा लोगतंत रहा है। लोगतंत हमारी विरासत है और आजादी के बाद भारत में लोगतंत की कौन सी पद्दती अपना आए जाए इस पर बड़ा विचार मश हुआ। लेकिन हमारे मान विचारकों ने उस समय संसिद्य लोगतंत को अपनाया। और आज दुनिया के अंदर शाषन चलाने की सरुषिश्ट पद्दती संसिद्य लोगतंत है। दुनिया के उन तमाम देशों के अंदर जहां लोगतंत नहीं है। वहां भी वो शाषन चलाने की पद्दती में लोगतंत लाना चाहते है। और इसलिए आज दुनिया के अधिकम देशों के अंदर लोगतंत है। क्योंकि लोगतंत ही शाषन चलाने की सरुषिश्ट पद्दती मानी गई है। हमने इस 75 वर्ष की लोगतंत की यात्रा के अंदर लोगत विकास किया। इस 75 वर्ष की यात्रा के अंदर हमने हर शित्र के अंदर प्रगत्ती की है। लेकिन अब समय और तेजी से चरना और बदलाव की और होना है। अब दुनिया भारत की और देख रही है। दुनिया के देश भारत की और क्यों लोगतंत के कारण तो है से ही। लेकिन जो आर्थी प्रगत्ती हो रही है। जो हर शित्र के अंदर नया परिवर्तन हो रहा है। उसके कारण आज आर्थिक डेश्टिशन के रूप के अंदर भारत सबसे सरुषे शिस्ता ने ये दुनिया मानती है। और आज हमें गर्व है कि इस 75 वर्ष की यात्ता के अंदर हमारे नोजवानों की बहुत दिक्षमता, उनका नया इनोविशन, नई रिसर्च के कारण आज दुनिया के अंदर उस विक्षित देश के अंदर भी भारत का नोजवान नित्वत कर रहा है। हर प्रोपेश्णल के अंदर आप देख लें। चाएं डॉक्टर हो चाहें इंगिनर हो चाहड़ेड इकांटेंट हो आई एकनों हो कि आई टी हो हर सेक्टर के अंदर उस देश के अंदर प्रगति के अंदर अगर किसी का योगदान है तो भारत के नोजवानों का है। और इसलिए एक समय लगता था में जब हम चर्चा करते थे कि हमारी आबादी तेजी से बढ़ रही है और कई आबादी हमारे विकास के अवरोधक न बन जाए लेकिन समय परिवर्टन हुआ है आज दुनिया के अंदर हमारी आबादी बढ़ रही है लेकिन आज मानो संसाधन के रूप में भी हमारे युवाओं की बोद्धिक और स्षिष्टा के कारण आने वाले समय में हम नित्त करेंगे तो भारत के नोजवानों के कारण करेंगे आप देखिए आज देश की जनता के अपिक्षा बढ़ी है आकांशा बढ़ी है मैं जिस से तुमें जाता हूं आज की जनता की मांगे बढ़ी है यह मांगे बढ़ने का मतलब है कि शाशन से अपिक्षा बढ़ी है कि यह शाशन कुछ कर सकता है यह अपिक्षा जनता की देख लीजिए आज हर सेक्टर के अंदर कई ने कई बहुत तेजी से प्रगति हो रही है और इस तेजी से प्रगति में हमारा भी इतना एक कंट्रिबुशन होना ची है कि हमार सेक्टर के अंदर आज निर्बाव ने आज यहां का बजाज का ओटो देश के अधिकान देशों क के अंदर चलता है यह हमारी तांगे थे यहां औरंगा संभाजी रंगा का बनावा कि माइक्रो कि इसमाल मीडियम के युक्यमेंट संसाधन है कि वो दुनिया में एक्सपर्ट हो रहे हैं कि माराश्ट वो प्रदेश है जो भारत की आर्थिक राजधानी है जहां अलग अलग जिलों के अंदर चाये अग्रिकर्चर सेक्टर हो चाये टेक्नोलोजी का सेक्टर हो हो चाये मेनुफेक्ट्र का सेक्टर हो परियाटन का सेत्र हो कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जिस सेक्टर के अंदर माराश की प्रगत्ती बढ़ रही हो और माराश की प्रगत्ती बढ़ रही है तो देश की प्रगत्ती बढ़ रही है कि अभी दानवे साहब रेल कनेक्टिविटी की बात कर रहे थे आज भारत में रेल कनेक्टिविटी की डिमांड बढ़ी है और उसाफ से बजट बढ़ा है आने वाले समय के अंदर जिस गती से रेल में काम चल रहा है हम भारत के अधिकांश इलाकों के अंदर रेल कनेक्टिविटी से जोड़ देंगे और एक बेटर ट्रेंड चला कर और आने वाले समय में हम जो माल गोडाउन है उनको मेकेजम माल गोडाउन बनाएंगे हैं ट्रांसिपोर्ट जो रोड से होता था उसको ट्रेंसे लोजिस्टिक के अंदर परिफरwałतन कर रहे हैं अब सरकार एक एक दिशा कि ऊरकाम कर रहे हैं सब्सक्राइब का मानना है कि अगर हमें सवस्दा कॉलिटी का माल और कंपिटिशन का माल तो लोगिस्टिक की रेट कम करनी पढ़ेगी तो लोगिस्टिक प्रकाम हो रहा है किस तरीके से हमारा एग्रिकल्चर प्रोडक्ट एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में पहुँचे किस तरीके से एग्रिकल्चर प्रोडेट का वेलू एडिशन हो इसकी और काम कर रहा हैं आज आप चले जाएं मेडिकल केर की और दुनिया के अधिक्तम देश जो भारत के नस्दीक हैं वह भारत की मेडिकल की विशेश्टा के कारण में दुबई में गया तो वहां के लोगों ने काम इलाज कराने बंबे आते हैं कि जितनी वेरब कंट्रीज में गया लोगों ने का कि भारत के डॉक्टर बैती ने स्वास सेवाएं अच्छी है भारत की दवायां सस्ती है आप देखिए कि संभाजी नगर से बनने वाली दवायां कितने देशों के अंदर एक्सपोर्ट होती है और आने वाले समय के अंद कि हमारी क्वालिटी और स्वस्ती दवाओं के कारण हम बहुत बड़े एक्सपोर्टर बनने जा रहें दवायों कि तो मेडिकल के अंदर यह है आज आईटी के अंदर हमारे इसर्ज हमारे इनोवेशन आज हालत क्या है कि किसी जमाने में कुछ गिने चुने स्टार्ट अप अब भारत में नहीं उन दुनिया की सारी चुनोतियों का समाधान दे रहे हैं ताकि आने वाले समय में वेक्ति की जिंदगी सुलब हो और उसको जो सेवाएं हैं वो आसानी से मिले और इसलिए स्टार्ट अप की दुनिया कितनी तेजी से बढ़ रहे हैं अभी हम तीसे चो सिर्वानों के कारण में स्टाटप में नमबर एक होंगे कोई सेक्टर नहीं हैं हमने फाइज इंदर डेटा सबसे सस्था डेटा भारत का है हम टेक्नोलोजी के अंदर गाउं तब कहुंच रहे हैं है आने वाले समय के अंदर गाउं के इंदर इंडृस्टिस शेक्टर मटेगा है को ऐसा सेक्टर नहीं है जिसेक्टर के इंदर नहीं परिवर्त स्वर्थ हम कोई समय था जब कई आइटम जो में गिना नी सकता है हम इंपॉर्ट करते थे चाये defense का सेक्टर लेलो चाये mobile का लेलो electronic का सेक्टर लेलो कितने सेक्टर थे आज आलते हैं कि भारत defense के अंदर जो 90% इंपोर्ट करता था आज 60 प्रतिशत एक्सपोर्ट करने की तागत भारत में बने तो भारत की तागत सामर्थ बनता बढ़ता जा रहा है यह सब के सामुई प्रयासों से हैं हमारी सामुटास के मिलकर काम करने की संस्क्रति हमारी मानुई सवेधना एक दूसर के आपदा के समय मदद करना यह हमारी तागत है और इसलिए भारत में लोगतंत्त पन्पा आया है लोगतंत्त शसक्त हुआ मज्बूत हुआ क्योंकि मानुई सवेधना के साथ काम करते हैं चाह सो데 टकनलोजी कितनी बी हम परिवरतन करने ल और हम भोतिक साधनों के से नहीं हम आध्यात्मिक और वहारिक साधनों से दुनिया के अंदर नई दिशा बनाना चाहते हैं यह भारत की तागत है कि आज मुझे कुशी है कि आप के नोजवानों चाहे आप नोजवान और रहु किने के अंधोर करते मेरा शहर दुनिया से सबसे अगे शबदे और इसके लिए आप नहीने योज़नाएं बनाते हैं प्लान बनाते हैं प्रयास करते हैं और जब शामुष्ता से इसी तरीके से प्रयास आते हैं तो एक दिन बैतर प्रणाम भी आएंगे जब अपेक्षाय होगी आकान चाहोगी सपने देखेंगे तो सपनों को पूरा करने के लिए लक्षों से काम भी करेंगे और एक बैतर प्रणाम आएंगे आप सभी को आज यहां बहुत-बहुत इनने का है सब लोगों का लेकिन मेरा प्रयास रहेगा जो विशय आपने ध्यान में डाने उसको किस तरीके से एक्जुकुट कर सेगे आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद